हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं nikon का 50 mm लेंस। तो आप देख सकते हैं मेरे पास इस वाले D seventy one hundred कैमरे पे ये वाला लेंस लगा हुआ है और ये वाला लेंस आपका 50 mm f one point eight D lens है। बेसिकली ये आपका जो लेंस होता है इसके अंदर ऑटो फोकस मोटर नहीं होता, तो आपका जो भी ऑटो फोकसिंग का काम करता है वो आपका कैमरे की बॉडी करती है। तो इसलिए अगर आप ये वाला लेंस डी तीन हज़ार सीरीज़ के कैमरों पे या डी पाँच हज़ार सीरीज़ वाले कैमरों पे लगाओगे तो ये आपका ऑटो फोकस उन पे नहीं करेगा, क्योंकि उन कैमरा बॉडीज़ के अंदर built in auto focus motor नहीं है। लेकिन अगर आप इसको डी सात हज़ार, d90 या डी एटी या जितने भी इनके फुल फ्रेम वाले mirrorless कैमरे हैं या डी सात हज़ार सीरीज़ के जो भी कैमरे हैं उन पे आप इसको लगाओगे तो ये एकदम परफेक्टली ऑटो फोकस करेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत ही शार्प ये इमेज खींच के आपको देगा। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये वाला लेंस एक्चुअली काफ़ी पुराना है। ये जब nikon ने आपके dslr लॉन्च नहीं किए थे, nikon के फिल्म कैमरा आया करते थे जिसमें रील पड़ती थी, उस ज़माने से ये वाला लेंस आज तक यूज़ हो रहा है। और इसमें आज की तारीख में भी अगर आप इसको dslr में यूज़ करोगे सब कुछ एकदम परफेक्टली इससे निकल के आता है, आपको एकदम सही एक्सपोजर मिलेगा, बहुत ज़बरदस्त बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा, क्योंकि 1.8 एपर्चर का ये लेंस है। ऑटो फोकस भी एकदम प्रिसाइसली होगा, बहुत ही एकदम शार्प इससे आप इमेज निकाल पाओगे गाइस। बट क्योंकि इसके अंदर आपका ऑटो फोकस मोटर नहीं है तो इसके अंदर एक एक्चुअली स्क्रू ड्राइवर होता है जो इसको ड्राइव, कैमरे की बॉडी उस स्क्रू ड्राइवर को ड्राइव करती है ऑटो फोकसिंग के लिए। और ये आपके जो ए एफ एस वाले जो लेंसेज हैं जो आज की तारीख में आते हैं fifty M M F one point eight G, उसके मुकाबले ये थोड़ा नॉइजी है। जो जी वाला है उसके ही लेंस के ही अंदर आपका ऑटो फोकस मोटर होता है और वो काफ़ी फास्ट है और साइलेंट है फोकसिंग के टर्म्स में, तो वीडियोग्राफी के लिए वो ज़्यादा अच्छे हैं, ये इतना अच्छा नहीं है। बट अगर आपको सिर्फ फोटोग्राफी करनी है या अगर आपको वीडियोग्राफी में मैनुअल फोकसिंग वगैरह करके करना है तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो जब मैं इसको देखो, अब मैं ऐसे फोकस करने की कोशिश करूँगा कैमरा ऑन करने के बाद, तो आप देख सकते हैं ये फोकसिंग में काफ़ी नॉइज़ करता है। और देखो कैसे घूम रहा है ये, इसके अंदर स्क्रू ड्राइवर वाला मोटर है वो उसको ड्राइव करता है। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ कि ये दिखता कैसा है। तो मैंने इसको उतार लिया। अब देखने में ये बहुत ही छोटा है। अगर इसके वजन की बात करूँ तो अराउंड 130 ग्राम है। जो अगर आपका पचास एम एम का F one point eight lens है उससे ये ऑलमोस्ट अस्सी नब्बे ग्राम हल्का है और image quality दोनों की ऑलमोस्ट बराबर ही निकल के आएगी। तो आप देख सकते हैं ये ऐसा दिखता है। ये वाला यहाँ पे एक स्विच है जिससे आप एपर्चर को खोल सकते हैं। आ, मैं एक बार खोल के दिखा देता हूँ आपको। देखो आपको दिख रहा होगा ये एपर्चर का मुंह ऐसे खुलता हुआ।
इससे। और ये आपका एक यहाँ पे आ, मैं दिखा देता हूँ, ये एक छोटा सा स्क्रू दिख रहा होगा आपका ये। तो ये जो कैमरे की बॉडी है, अब कैमरे की बॉडी भी आप देख लो, इसके अंदर भी एक यहाँ पे एक स्क्रू है, तो ये इसमें फिक्स होके इसको रोटेट करता है। ठीक है गाइस, सॉरी यहाँ पे है इसका स्क्रू इधर पे, तो ये इसमें फिट हो जाता है, फिर वो उसको घुमाता है। तो जब आप देखो मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूँ तो ये साथ में ही स्क्रू भी हिल रहा है। तो यही काम जैसे मैं हाथ से घुमा के फोकसिंग कर रहा हूँ, ये कैमरा की बॉडी करती है। बट अगर आप कैमरे की बॉडी में आपके ऑटो फोकस मोटर है, जैसे कि इस वाले कैमरा में है, तो इससे भी जो आपका ऑटो फोकस है एकदम परफेक्ट मिलेगा। इमेज में शार्पनेस की कोई भी कमी नहीं मिलेगी, एकदम परफेक्टली फाइन आपको सब कुछ मिल जाएगा। अब हम एक बार देख लेते हैं कि अगर हम इसको अगर कंपेयर करें 50 M M F one point eight G lens से, तो दोनों में कितना अंतर है। अब आप देख सकते हैं मेरे पास ये वाला लेंस भी है 50 M M F one point eight G, देख लीजिए इस पर लिखा हुआ है। तो साइड बाय साइड आप इनको देख लीजिए दोनों, ये वाला उससे काफ़ी छोटा है और चौड़ा भी कम है, ठीक है। इसके अंदर built in auto focus motor है, तो ये आपके हर टाइप के कैमरे पे चल जाएगा, जैसे कि आपका डी तीन हज़ार सीरीज़ के कैमरे या पाँच हज़ार सीरीज़ के कैमरे आराम से उस पर चल जाएगा। बट अगर आप image quality की बात करें, जो इससे image quality निकल के आ रही है, बैकग्राउंड ब्लर जो इससे मिल रहा है, दोनों में अंतर ना के बराबर है। हाँ, ये वाला जो लेंस है हल्का सा ज़्यादा शार्प है और हल्की सा इससे बैक आपको जो बोके इफेक्ट मिलता है, वो गोले से जो बनते हैं, थोड़े से इससे बेहतर मिलते हैं, लेकिन कितने बेहतर, बहुत कम। 19 और 20 का फ़र्क है। अगर ये 20 है तो ये 19 है। और अगर हम इनके प्राइस की बात करें तो ये वाला अगर आपको नए में ही I think छः हज़ार का मिल जाता है, पुराना तो ये आपको तीन हज़ार में मिल जाएगा। और ये वाला आपका नया तेरह हज़ार के आसपास में आता है लेंस, और पुराना मेरे ख्याल से नौ हज़ार या दस हज़ार में मिलता है, उससे कम में नहीं मिलता। आठ में भी मिल सकता है ये आपको ये वाला लेंस। लेकिन अगर आपको सस्ते में बढ़िया एकदम बैकग्राउंड ब्लर के लिए लेंस लेना है पोर्ट्रेट का, जिससे आपका काम हो जाए, तो ये तीन साढ़े तीन में आप ये लेंस ले लो। और साथ में आप जैसे डी सात हज़ार सीरीज़ का कैमरा या d90 या डी इकहत्तर सौ, जिसमें आपका बॉडी के अंदर photo auto focus motor built in है, वो ले लो। तो उससे आपको सस्ते में पुराने nikon के स्क्रू ड्राइवर वाले लेंस भी मिल जाएंगे और आपका सस्ते में काम भी हो जाएगा और आप प्रोफेशनल फ़ोटो भी उनसे ले पाओगे गाइस। उसके अलावा इन वाले जो बॉडी अगर आप यूज़ करोगे तो इसमें आप ऑटो फोकस को माइक्रो एडजस्ट भी कर सकते हो। तो कई बार आपके लेंस या तो फ्रंट फोकसिंग करता है या आपकी बैक फोकसिंग करता है, तो उसमें होता क्या है कि आपको इमेज में शार्पनेस की कमी मिलती है कि या तो जैसे मेरे चेहरे पे अगर मान लो फोकस होना चाहिए, मेरे चेहरे पे फोकस आने के बजाय चेहरे से थोड़ा सा आगे है या मेरे चेहरे के थोड़ा पीछे है, लेकिन जिस जगह होना चाहिए वहाँ फोकस नहीं है। लेकिन हम इस टाइप के कैमरे में उनको माइक्रो एडजस्ट करके एग्जैक्टली जहाँ हम फोकस चाहते हैं वहाँ कर सकते हैं। लेकिन ये आपको डी तीन हज़ार या पाँच हज़ार सीरीज़ के कैमरों में नहीं मिलेगा गाइस। तो अगर मैं इस लेंस की बात करूँ, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। एक और एडवांटेज इसका ये है कि इसमें ये आपका फ्रंट एलिमेंट काफ़ी अंदर है, तो इसमें आपको अलग से लेंस हुड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो। और कैमरे पे लगने के बाद क्योंकि ये इतना पतला और इतना छोटा है तो आपका जो ओवरऑल कॉम्बिनेशन है वजन का, तो काफ़ी कॉम्पैक्ट आपका बन जाता है। अगर आप इसको डी सेवेंटी वन हंड्रेड पे लगाओगे तो लगने के बाद बहुत ही आपको छोटा कॉम्बिनेशन मिल जाएगा, जिसको आप बहुत ईजिली कैरी कर सकते हो गाइस। अब मैं अपनी स्क्रीन पे जब मैं बात कर रहा हूँ तो मैं कुछ फ़ोटोज़ भी डाल देता हूँ जो मैंने इस वाले कैमरे से लिए हैं, और फ़ोटो इतने बेहतरीन आए हैं, मुझे बहुत अच्छे लगे। वो फ़ोटो मैंने डी सात हज़ार वाले कैमरा से लिए थे, जो कि मेरे पास पहले था। अभी मैंने डी सेवेंटी वन हंड्रेड भी ले लिया है, और उनमें फ़ोटो में बैकग्राउंड ब्लर इसी वाले लेंस से इतना प्यारा आया है। F1.8 पे मैंने अधिकतर फ़ोटो खींचे और इतना प्यारा बैकग्राउंड ब्लर, सब कुछ एकदम इतना क्रीमी बोके और शार्पनेस तो बहुत ही प्यारी है यार उनमें इमेज में। तो अगर आपको ये लेंस मिल रहा है आपके पास, जैसे मैंने बताया इकहत्तर सौ, सात हज़ार या d90 वगैरह है जिसमें फोकस मोटर बिल्ट इन है बॉडी में, तो आप डेफिनेटली इसको ले लीजिए दूसरे वाले के मुकाबले, क्यों क्योंकि आपको ऑलमोस्ट छः सात हज़ार रुपये भी आपके बचेंगे और image quality ऑलमोस्ट आपको एक जैसी ही दोनों से निकल के आएगी गाइस। अब मैं जो दूसरा वाला जो लेंस है ये fifty M M F one point eight G, इससे भी जो मैंने कुछ फ़ोटो लिए थे उसको भी स्क्रीन पे डाल दूंगा, तो आप खुद देख लेना कि क्या ये वाले कैमरे से लिए हुए, क्या इस वाले लेंस से लिए हुए फ़ोटो और जो दूसरे वाले लेंस से लिए हुए हैं, जो कि दोनों ही F one point eight aperture के हैं, कोई उनमें ज़्यादा अंतर है? मुझे तो कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं लगा, दोनों से बेहतरीन इमेज निकल के आई। लेकिन ये वाला मुझे उससे भी ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि ये हल्का है, कॉम्पैक्ट है और सस्ता है और आपके बजट में पूरी तरीके से खरा उतरता है। ओके गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो यार चैनल को subscribe कर लेना, क्योंकि मुझे आप लोगों की सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत है। जब एक बार हज़ार सब्सक्रिप्शन हो जाएंगे तो मैं कुछ पैसे भी कमा सकता हूँ, और आप लोगों का सपोर्ट और प्यार रहा तो हम इस फैमिली को आगे भी और लेके जाएंगे। हम लाइव सेशन भी करेंगे, आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, हम वहाँ पे जाके लाइव सेशंस भी करेंगे। कोई भी आपके क्वेश्चन और क्वेरी हो उसको एड्रेस करेंगे गाइस। इंस्टाग्राम का जो मेरा लिंक है इस वीडियो के नीचे में भी लिखा हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी है गाइस। और बेल आइकन को प्रेस करना, अपने दोस्तों से भी बोलो कि यार मेरे चैनल को subscribe कर लें। तो गाइस फिर मिलते हैं हम एक और नए वीडियो में एक और नए लेंस या फिर कैमरे के रिव्यू के साथ। अलविदा।